नमस्ते दोस्तों, आज का डेट है 20 फरवरी 2024 और अभी हम डिस्कस करेंगे The Hindu के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हिंदी में। तो सबसे पहला आर्टिकल हम लोग डिस्कस करेंगे, अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह आशंका जताई गई है और गहरी संदेह व्यक्त किया गया है। अभी जो चंडीगढ़ में मेयर का चुनाव हुआ था वहां पे बहुत ज्यादा जो है वो खरीद फरोख्त हुआ है, उसको कहा जाता है हॉर्स ट्रेडिंग। इसको हम लोग विस्तार से पढ़ लेंगे। उसके बाद अगला आर्टिकल जो है, इडुक्की में मनाकुलम के पास अनाकुलम में वन विभाग द्वारा स्थापित किया गया है एआई कैमरा, मेनली जो है वो एलिफेंट्स को ट्रैक करने के लिए ही किया गया है। यहाँ पे जैसे जो इंपॉर्टेंट क्षेत्र है जहाँ पे बहुत ज्यादा आते हैं हाथियां, तो उसकी संख्या को निर्धारित रखने के लिए, उसके बाद बाहरी लोगों का प्रभाव कम रहे उसको कम करने के लिए लगातार जो है वो एआई कैमरे का निगरानी रखा जाता है। ठीक है, इससे और भी बहुत से फायदे हो सकते हैं। जो पोचिंग की समस्या रहती है, जो शिकार करने आते हैं उसे बचाने में हम लोग कामयाब होंगे। उसके बाद जितने भी मानव पशु संघर्ष होते हैं उस क्षेत्र पे भी हम निगरानी रख पाएंगे और वहां पे विवाद होने से पहले, संघर्ष होने से पहले हम उसको नियंत्रित कर पाएंगे। ठीक है, और अगर जल की कमी हो गई या फिर कोई भी बीमार हो गया अचानक से पशु, तो उसको भी ट्रैक करने में हमें जो है एआई कैमरे से मदद मिलेगी। इसको हम लोग विस्तार से पढ़ लेंगे। और आज का सबसे महत्वपूर्ण आर्टिकल जो है, इंडिया ग्रीस के बीच में जो है महत्वपूर्ण बढ़ते हुए संबंध। ग्रीस जो है वो एशिया का प्रवेश द्वार है और भारत के लिए जो है यूरोप का प्रवेश द्वार है। ठीक है, दोनों स्थितियों में भारत को लाभ होगी। तो इसको हम लोग बहुत ही विस्तार से आज पढ़ेंगे। ठीक है, सबसे पहले जानेंगे कि लगभग 40 वर्षों के बाद ही कोई भारत का प्रधानमंत्री जो है वो ग्रीस का दौरा किया। ठीक है, इसके महत्व बहुत सारे हैं, चाहे वो आर्थिक हो, राजनीतिक हो और संबंधों में प्रगाढ़ता भी रहेगी, क्योंकि भारत और ग्रीस का जो संबंध है वो बहुत पुराना है, प्राचीन कालों से चलता आ रहा हमारा व्यापार जो है वो बहुत पुराने समय से है। उसके बाद जैसे कि सिकंदर महान जो आया था, ठीक है, तो सिकंदर महान भी ग्रीस से ही था, तो इससे बहुत ज्यादा हमारा जो है संबंध बहुत पुराने समय से है। सिकंदर महान जो है पूरी दुनिया को जीत लिया, लेकिन भारत को जीतने में भी असमर्थ रह गया। ठीक है, उसके बाद वहां से कुछ महत्वपूर्ण फिलोसफर्स भी आए हैं, जैसे प्लूटो हो गए। तो भारतीय फिलोसफर और प्लूटो, इन दोनों के बीच में भी कुछ बिंदुओं पर एकरूपता देखी जाती है, जैसे आत्मा के संबंध में। जैसे कि प्लूटो का भी कहना है कि अगर कोई व्यक्ति मरता है तो उनकी आत्मा जो है वो दूसरे शरीर में स्थानांतरित हो जाती है। ठीक है, उसी तरह से गीता में भी कहा गया है कि जब कोई इंसान, कोई भी व्यक्ति मरता है तो उसका आत्मा जो है वो उसके शरीर से निकल जाता है। ठीक है, उसके बाद बहुत समय से देखा जाता है, चाहे वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल हो, तो वहां पे भी जो है टर्की के द्वारा जो है इंडिया का विरोध किया जाता है और टर्की और ग्रीस के बीच में लगातार जो है मनमुटाव बना रहता है, वो भी साइप्रस आइलैंड के कारण। ठीक है, साइप्रस आइलैंड जो है उसके नीचे का क्षेत्र जो है वो ग्रीस का है और ऊपर का क्षेत्र जो है वो टर्की का है। तो यहाँ पे इसी कारण दोनों में विरोध रहता है, ठीक है। तो टर्की जो है वो india के खिलाफ लगातार बोलता है। इसी के अभी देखा जा रहा है कि रूस और यूक्रेन के बीच में युद्ध चल रहा है। उसके बाद अभी मिड ईस्ट के क्षेत्र में भारत का जो है india मिड ईस्ट कॉरिडोर, उसको भी बेहतर करने के लिए जो है हमास, फिलिस्तीन और इसराइल के बीच में जो युद्ध चल रहा है उससे भी प्रभावित हो गया। लेकिन ग्रीस एक ऐसा खिलाड़ी है यूरोप का जो इसे फिर से पुनर्जीवित कर सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि उस पर ध्यान देना बंद कर दिया गया, इसलिए भारत के द्वारा है जो लगातार जो है ग्रीस पे अपने संबंध को बेहतर करने के लिए प्रयास किया जा रहा है। तो इसको भी हम लोग विस्तार से पढ़ लेंगे। तो ऐसे शुरू करते हैं। सबसे पहला आर्टिकल हम लोग पढ़ेंगे जिसमें कहा जाता है Supreme Court flags horse trading after Chandigarh mayor polls, ठीक है। चंडीगढ़ के मेयर चुनाव के बाद से ही सुप्रीम कोर्ट ने इस तरह के राजनीति में जो है धोखाधड़ी का गंभीर संदेह जताया है, ठीक है। तो इसी के बारे में कुछ बातें हम लोग जान लेते हैं। हॉर्स ट्रेडिंग ध्यान रखिएगा, इसमें मेनली कहा जाता है त्रिशंकु विधानसभा की स्थिति में राजनीतिक दल जो होते हैं वो खरीद फरोख्त करते हैं, ठीक है, जिससे कि उनके पक्ष का जो है वो सरकार आ जाए। यह एक ऐसी प्रथा है जिसमें त्रिशंकु विधानसभा की स्थिति में, जैसे कि बिहार का ही एग्जाम्पल ले लीजिए, ठीक है, तो यहाँ पे आरजेडी एक सरकार बनाना चाह रही है, ठीक है, उसके बाद बीजेपी सरकार बनाना चाह रही है और जदयू सरकार बनाना चाहिए, ठीक है। तो जदयू के द्वारा देखा गया लगातार इसके दोनों का ये एडवांटेज उठाता है, कभी वो आरजेडी के साथ मिल जाता है, कभी बीजेपी के साथ मिल जाता है। अभी हाल ही में जो आरजेडी के साथ महागठबंधन था, आरजेडी और कांग्रेस के साथ, उसको तोड़ के फिर से जदयू जो है वो बीजेपी के साथ आ गया। तो ये जो है वो त्रिशंकु विधानसभा है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे तीन पार्टियों के पास ज्यादा बहुमत है, तो उसी की बात यहाँ पे की जा रही है। तो इसी समय जो है खरीद फरोख्त बहुत ज्यादा होता है। तो इसी में कहा जाता है कि वे सत्ता में आने वाली सरकार का हिस्सा बनने या उसका पक्ष लेने की संभावना आकर्षित करने के लिए मौद्रिक और निहित स्वार्थ के लिए ऐसा करते हैं। और यह दल बदल विरोधी कानून की तरह ही मिलता जुलता है, ऐसा नहीं है कि समान है, ठीक है। हालाँकि दल बदल विरोधी कानून के तहत कार्रवाई से बचने के लिए इस तरह से कार्य किए जाते हैं और इन कमियों का फायदा उठाकर जो है वो हॉर्स ट्रेडिंग किया जाता है राजनीति में उलटफेर करने के लिए, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो आर्टिकल है, elephant tracking in Idukki forest gets easier as new AI camera beam like image on social media, ठीक है। इसके लिए एक टेलीग्राम का चैनल बना दिया गया है और सोशल मीडिया पे भी आप देख सकते हैं, ठीक है। एआई कैमरे से जो वहाँ के फुटेज हैं वो लाइव देख सकते हैं, ठीक है। उसी की बात यहाँ पे की जा रही है। इससे बहुत से फायदे होंगे, जैसे पर्यटन ज़्यादा से ज़्यादा आकर्षित होंगे, ठीक है। उसके बाद जितने भी एनिमल्स हैं वे सुरक्षित महसूस करेंगे। उसके बाद मानव और जानवरों के बीच में जो संघर्ष होता है उसमें कमी आएगी, ठीक है। उसके बाद उसके स्वास्थ्य को भी निगरानी करने में हमें सफलता मिलेगी। उसके बाद जितने भी पोचिंग या फिर कह सकते हैं कि शिकारी आते हैं, ठीक है, और हाथियों को मारकर उसका जो है वैश्विक बाजार में बेचने का प्रयास करते हैं, उसे बचाने में भी हम लोग सफल होंगे। तो इतने सारे फायदे थे एआई कैमरा के, उसके लगातार प्रमोट किया जाएगा सोशल मीडिया पे, तो ज़्यादा से ज़्यादा जो है मानव और जानवरों के बीच में इमोशनल अटैचमेंट बढ़ेगा, ठीक है। इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो फॉरेस्ट में जाएंगे, वहाँ रेवेन्यू जनरेट होगा, तो वहाँ पे जानवरों के लिए व्यवस्था अच्छा होगा, ठीक है। इसी को हम लोग विस्तार से पढ़ लेते हैं कि वन विभाग ने इडुक्की में मन्नाकुलम वन प्रभाग के अंतर्गत अन्नाकुलम में एक एआई बेस्ड कैमरा बनाया गया है ताकि जंगली हाथियों के झुंडों के प्रसिद्ध जलाशय तक पहुंचने की तस्वीरें उपलब्ध कराई जा सके। अधिकारियों के अनुसार कहा जाता है कि घटना स्थल की लाइव तस्वीर जो है वो पर्यटकों को अन्नाकुलम एलिफेंट ओरू नामक टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे प्रमोट किया जा रहा है। तो मन्नाकुलम वन प्रभाग ने सरकारी इंजीनियर कॉलेज इडुक्की के सहयोग से इस परियोजना को लागू किया है, ठीक है। यहाँ पे सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज के द्वारा भी सहयोग किया गया था। जैसे कि इन तस्वीरों की क्या खासियत है, तो यहाँ पे तस्वीरें क्लिक होने के 30 सेकंड से 1 मिनट के भीतर उपलब्ध हो जाती है, ठीक है। मतलब कि ज़्यादा डिले भी नहीं होता है, 30 सेकंड से 1 मिनट का डिले होता है, ठीक है। तो अन्नाकुलम में वाटर होल के पास एक एआई कैमरा स्थापित किया गया है जो 24 घंटे तस्वीरें प्रदान करती है और उन्हें प्राप्त करने के लिए उपयोगकर्ता जो है वो नाउबा टाइप कर सकते हैं और इसे टेलीग्राम चैनल पर भेज सकते हैं, ठीक है। तो अन्नाकुलम में नज़दीकी वन कार्यालय को वाटर होल पर जंगली हाथियों के आगमन के रोजाना कई फोन आते हैं, ठीक है। वही बात मैं कर रहा था कि मानव और जानवरों के बीच में जो संघर्ष होता है उसको ही बचाने में हम लोग सफल होंगे। तो बड़ी संख्या में पर्यटक बिना किसी डर के जंगली हाथियों को करीब से देखने में भी सफल हो जाएंगे। एआई के जो पिक्चर्स होते हैं बहुत ज़्यादा रियल्स होते हैं, तो ऐसे पर्यटक जलाशय पर जंगली हाथियों के आगमन के बारे में पूछताछ करना सुनिश्चित करते हैं और नई प्रणालियों के माध्यम से इसे और ज़्यादा आसान बनाया जाता है। तो हाथियों का झुंड एक बार में कम से कम 5 घंटे तक इन नदियों के पास रहता है। ये नदी भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो उपस्थिति के बारे में पता चलता है और पर्यटक आसानी से मन्नाकुलम से अन्नाकुलम पहुंच सकते हैं, ठीक है। तो राज्य के पश्चिमी घाट में मन्नाकुलम वन प्रभाग जो है वो यूनेस्को की विश्व धरोहर श्रृंखलाओं में से एक है, ये ठीक याद रखिएगा, यूनेस्को साइट्स में भी ये शामिल है, राज्य के पश्चिमी घाट में मन्नाकुलम वन प्रभाग। इसी में आगे कहा जाता है सिंपली कि जंगली हाथी और उनके बच्चों की तलाश करने में आसानी होगी जो अन्नाकुलम नदी में चले जाते हैं, ठीक है, और पता नहीं चल पाता। मेनली इन नदी में इसलिए आते हैं कि जंगली हाथी को जो है वो नदी में पानी के बुलबुले जिसमें एक विशेष नमकीन स्वाद होता है, इसलिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा जंगली हाथी आते हैं। तो विशेष रूप से जंगली हाथियों को आकर्षित करता है। तो ये नाम याद रखिएगा, अन्नाकुलम नदी की बात की जा रही है। तो नवंबर 2022 में मन्नाकुलम में वन विभाग के अधिकारियों ने मानव बस्तियों के पास जंगली जानवरों की उपस्थिति की निगरानी के लिए ही इस तरह का एआई बेस्ड जो है कैमरा लगाया था, ठीक है। तो बहुत सारे फायदे होंगे इस एआई कैमरा से।
अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। इसमें कहा जाता है मेनली इंडिया और ग्रीस के बीच में जो है लगातार संबंध में वृद्धि हो रही है, ठीक है। वही बात कहा जा रहा है कि the state visit by Greek prime minister, नाम याद रखेगा क्यूराकोस मित्सोटाकिस, जो नई दिल्ली आ रहे हैं, 21 फरवरी 2024 से लेकर 22 फरवरी तक रहेंगे, ठीक है। तो नाम याद रखिएगा, जो ग्रीक प्राइम मिनिस्टर हैं, प्रयास किया जा रहा है लगातार जो है वो भारत और ग्रीस के बीच में संबंध बेहतर हो, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है Greece is gateways to Asia, ठीक है, और India's gateway to Europe. Greece के लिए एशिया में आने के लिए इंडिया बहुत महत्वपूर्ण है, उसी तरह इंडिया को यूरोप में जाने के लिए ग्रीस बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसी के बारे में कुछ चीजें हम लोग पढ़ लेते हैं। तो ग्रीक प्रधानमंत्री जो हैं वो 21 से 24 फरवरी 2024, यहाँ पे थोड़ा गलती है, 21 से 22 फरवरी ही पेपर में लिखा है, ठीक है। तो 21 से 22 फरवरी 2024 तक नई दिल्ली में आयोजित होने वाले वार्षिक रायसीना संवाद में मुख्य अतिथि थे। यह भी ध्यान रखिएगा, यहाँ पे वार्षिक रायसीना की बात की जा रही है। तो रायसीना होता क्या है? तो रायसीना डायलॉग जो है वो India premier foreign policy conference है, जिसमें हमारे जियो पॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स को ज़्यादा से ज़्यादा चिन्हित किया जाता है और जितने भी चैलेंजिंग इशू हैं जो हमारे वैश्विक स्तर पे वैश्विक समूह जो फेस कर रहे हैं उससे बचाने के लिए ही इस तरह के कॉन्फ्रेंस आयोजित किए जाते हैं, ठीक है। और ये जो नाम दिया गया है रायसीना हिल्स के द्वारा, क्योंकि यहाँ पे जो है वो भारत का संसद स्थापित है, पूरा का पूरा भारत का जो शक्तियां होता है निर्धारित यहीं से होता है, ठीक है। तो ये डायलॉग का जो स्ट्रक्चर होता है ये बहुत ज़्यादा विभिन्न प्रकार के हितधारकों के हितों को साधने में सफल होता है, ठीक है। विभिन्न प्रकार के क्षेत्रीय मुद्दों को डिस्कस किया जाता है, involving heads of the states, cabinet ministers, ठीक है, उसके बाद local government officials as well as major private sectors executives, member of the media and academics. तो विभिन्न क्षेत्रों के प्रमुख लोगों को यहाँ पे बुलाया जाता है और जितने भी गंभीर और संवेदनशील मुद्दे हैं उस पर एक स्वच्छ चर्चा किया जाता है, हेल्दी चर्चा किया जाता है, ठीक है। तो इसके सिग्निफिकेंस क्या है? तो it seeks to lead and aid policy thinking towards building a strong and prosperous India in a fair और equitable world and helps discover and inform India choice, ठीक है। और इससे भारत का जो आवाज है वो वैश्विक स्तर पे और बेहतर आता है, ठीक है। तो इसके महत्व क्या क्या है, जैसे आर्थिक क्षेत्र में अगर देख लें तो आर्थिक अवसर साथ आए व्यापारिक प्रतिनिधिमंडल के कई क्षेत्रों में आर्थिक अवसरों की तलाश होने की संभावना है जब इंडिया और ग्रीस एक साथ अपने संबंधों को बेहतर करेंगे, ठीक है। और यह जो यात्रा है, अभी ग्रीस के प्रधानमंत्री भारत आ रहे हैं, तो उससे द्विपक्षीय संबंधों का एक महत्वपूर्ण उन्नयन होने का है, जो दोनों के बीच में रिलेशंस है उसको अपडेशन मिलेगा, ठीक है।
उसके बाद जियोपॉलिटिक्स का भी विस्तार होगा। यह यूरोप में बड़े पैमाने पर राजनयिक पदचिन्हों के विस्तार के भीतर दक्षिणी यूरोप और भूमध्य सागर तक भारत की रणनीतिक पहुंच पर भी आधारित होता है, ठीक है। जितने भी जो दक्षिणी यूरोप है वहां पर ग्रीस का जो है प्रभुत्व बढ़िया है और साइप्रस के क्षेत्र में भी देख सकते हैं कि साइप्रस का जो साउदर्न क्षेत्र है ग्रीस, वहां पर भी ग्रीस का ज्यादा प्रभुत्व है। तो यहाँ पे जो साइप्रस है वो भूमध्य सागर में, तो भूमध्य सागर में भी भारत को पहुंचने में आसानी हो जाएगी, ठीक है। इसी में आगे कहा जाता है कि भारत और ग्रीस का जो संबंध है वो बहुत ही पुराना है, ठीक है। इन दोनों का जो संबंध है वो प्राचीन संस्कृति और सभ्यताओं के साथ दुनिया के सबसे पुराने लोकतंत्रों में से एक है, ठीक है। इनका संबंध जो है वो मौर्य काल या फिर उससे पहले जो थे सिकंदर महान के समय से ही चलता आ रहा है, ठीक है। तो प्राचीन भारत में ग्रीस के साथ संबंध जो थे वो बहुत ही बेहतर है। और ज्ञात नदियों की अगर बात की जाए तो प्रारंभिक यूनानी लोग जो हैं वो गंगा नदी के बारे में जानते थे, ठीक है, और इसे फीशन कहते। तो नाम याद रखिएगा कि ग्रीस के द्वारा गंगा नदी को फीशन कहा जाता था। और, और महान यूनानी राजनीतिक दार्शनिक प्लूटो, ठीक है, प्लेटो जो थे वो रहस्यवादी ध्यान की भारतीय परंपरा के बारे में जानते थे और आत्मा के बारे में एक बहुत ही अच्छा इनका स्टेटमेंट है कि आत्मा जो होता है वो मृत्यु के बाद शरीर को हस्तांतरित कर देता है, ठीक है, ये पुनर्जन्म को मानते थे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और भारतीय परंपरा में भी, गीता में भी पुनर्जन्म की बात की गई है। तो इनके प्रभाव क्या थे, तो प्लेटो की प्रसिद्ध कृति द रिपब्लिका में कहा जाता है, ठीक है, कि आत्माओं के स्थानांतरण पर एक प्रतिबिंब के साथ होता है जिसमें भारतीय आध्यात्मवाद की एक अमिट छाप दिखती है, ठीक है। इन दोनों के बीच में देखते हैं कि एकरूपता दिखती है। तो संबंधों के बीच में जो उन्नयन है वो क्या है, तो 40 साल में पहली बार किसी भारतीय प्रधानमंत्री ने ग्रीस का दौरा किया और उन्हें ग्रीस के, ये ध्यान रखिएगा कि 40 वर्षों में पहली बार जो है इंडिया कोई प्रधानमंत्री जो है वो ग्रीस का दौरा किया और उन, और उन्हें उस कंट्री का सेकेंड टॉप प्राइज दिया गया, ठीक है, टॉप मोस्ट सम्मान दिया गया ग्रीस के grand cross of the order of honour से भी सम्मानित किया गया, जो दूसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है किसी देश का, ठीक है। जैसे भारत में भारत रत्न होता है, पद्म भूषण होता है, पद्म विभूषण होता है, ठीक है, उसी तरह से जो ग्रीस का सेकेंड बेस्ट पुरस्कार था वो भारत के प्रधानमंत्री को दिया गया। तो ग्रीक संसद ने हाल ही में जो है वो आईएसए, ठीक है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस को भी अपनाने की पुष्टि की है, जो कहीं ना कहीं जो है भारत की उपज है, ठीक है। 2015 में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा प्रस्तावित किया गया था, जो एक संधि आधारित संगठन है, ठीक है। व्यापार, उसके बाद संयुक्त सैन्य अभ्यास, ठीक है, लगातार जो है व्यापार में वृद्धि होगा, संयुक्त सैन्य अभ्यास में वृद्धि होगा, जिससे हमारा डिफेंस सिस्टम बेहतर होगा। कुछ हम लोग आदान प्रदान करेंगे, मिसाइल्स को भी हम लोग आदान प्रदान करेंगे, ठीक है। यही सारी चीजें कहा जा रहा है। जैसे कि एफ सिक्सटीन का एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि अगर ग्रीस के पास जो है वो एफ सिक्सटीन का मिसाइल है, ठीक है, तो अगर भारत और ग्रीस जो है वो संयुक्त सैन्य अभ्यास करता है तो भारत के जो सैनिकों को भी एफ सिक्सटीन को जानने में आसानी होगी, क्योंकि एफ सिक्सटीन जो है वो पाकिस्तान में भी है, ठीक है। तो इसी तरह से जब संबंध बेहतर होते हैं तो बेहतर लाभ भी उत्पन्न होते हैं, ठीक है। और कनेक्टिविटी परियोजनाओं में भी अभिसरण आएगा। जो रेड सी में अभी समस्या चल रही है वहां पे भी अगर नज़दीकी देशों के द्वारा ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा तो हौतीज का जो प्रभाव है वो भी समाप्त हो जाएगा, ठीक है। उसी की बात यहाँ पे की जा रही है। तो ग्रीस की रणनीतिक स्थिति जो है वो भारत और खाड़ी देशों के लिए यूरोप का प्रवेश द्वार है, ठीक है। इसी की बात शुरुआत में की गई थी कि ग्रीस की रणनीतिक स्थिति जो है वो भारत और खाड़ी देशों के लिए यूरोप का प्रवेश द्वार है। तो भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा उसी को कहा जाता है तथा I M E E C, ठीक है। यहाँ पे गलत लिखा गया है, I M E E C होता है, ठीक है। इसी को कहा जाता है India Mid East European economic corridor, ठीक है। तो इसका भी प्रभाव बढ़ेगा, ठीक है। ये जो हमारा इकोनॉमिक कॉरिडोर है अभी जो ठंडे बस्ते में चला गया था, अभी थोड़ा सा अप्रभावी हो गया था क्योंकि इजराइल और हमास के बीच में लगातार संघर्ष चल रहा है और रेड सी में जो है हौथीज का प्रभाव बढ़ रहा है, इसलिए जो है इंडिया और मिड ईस्ट का जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है वो प्रभावित हो गया था। तो भारत का जो है ग्रीस के साथ संबंध बेहतर अगर होते हैं तो इससे जो है इसका सकारात्मक असर जो है वो इंडिया और मिड ईस्ट के इकोनॉमिक कॉरिडोर पर ही पड़ेगा, उसको आगे बढ़ाने में भी मदद मिलेगी, ठीक है। तो इसी से क्या होगा कि कनेक्टिविटी से भी पूरे भू राजनीति में भी प्रभाव पड़ेगा। तो संयुक्त राष्ट्र प्रस्तावों के दौरान समर्थन, ठीक है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के दौरान भी लगातार जो है ग्रीस के द्वारा इंडिया का समर्थन किया जाता है, ठीक है। तो साइप्रस पर भारत की स्थिति का ग्रीस ने स्वागत किया, जो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सीट के लिए भारत की बोली का भी समर्थन करता है, ठीक है। अब एक बार साइप्रस भी देख लें, ये जो है मेडिटेरेनियन सी में है, ठीक है, भूमध्य सागर, नाम याद रखेगा। तो इसमें मुख्य बातें जो है, ये जो येलो वाला पार्ट है ये है ग्रीस का, ठीक है, और ये जो ऊपर का नॉर्थ का पार्ट है ये जो है वो टर्की का है। तो इन दोनों के बीच में जो है लगातार संघर्ष होता है। तो कुछ चीजें और ध्यान रखिएगा कि साइप्रस जो आइलैंड है यहाँ पे और एक दो देश है, जैसे ये जो ग्रीन वाला जो पट्टी बना हुआ है, ग्रीन बेल्ट है, वो यूएन ग्रीन जोन है, ठीक है। उसके बाद ये जो बैगनी कलर का है इसमें यूके का प्रभुत्व है, ठीक है। तो ये कुछ चीजें ध्यान रखिएगा। यहाँ पे जो नीचे है सबसे साउदर्न पार्ट में, यहाँ पे भी यूके का ही प्रभुत्व है, ठीक है। तो ये कुछ चीजें ध्यान रखिएगा, सिर्फ और सिर्फ टर्की और ग्रीस ही नहीं है, और भी कुछ कंट्री यहाँ पे कुछ क्षेत्रों को कब्जा किए हुए हैं। मुख्यतः जो है वो विवाद जो है टर्की और ग्रीस के बीच में है। और भारत से लगातार दुश्मनी चलती है टर्की का, ठीक है, क्योंकि वैश्विक स्तर पर लगातार जो है वो भारत के विरोध में खड़ा होता है, पाकिस्तान के सपोर्ट में खड़ा होता है टर्की, ठीक है। तो इसी तरह से भारत जो है इसके विरोधी, इसके दुश्मन मतलब कि ग्रीस के साथ बेहतर संबंध बनाने जा रहा है, क्योंकि दुश्मन का दुश्मन दोस्त, ठीक है।
उसी तरह से यहाँ पे बात की जा रही है कि उत्तरी साइप्रस ने उन्नीस सौ तिरासी में तुर्की के समर्थन से स्वतंत्रता की घोषणा की और भारत ने संयुक्त राष्ट्र के प्रस्तावों का आधारित प्रतिबद्धता का भी समर्थन किया है। तो अंतर्राष्ट्रीय समझौते देख लेते हैं जिसमें ग्रीस भी शामिल है, जैसे कि एनएसजी हो गया, परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह, ठीक है, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया समूह, उसके बाद मिसाइल प्रौद्योगिकी नियंत्रण व्यवस्था। ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसे आप लोग चाहे दो लाइन में लिख रहे हैं या तीन लाइन में, लेकिन इसे यूपीएससी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, चाहे वो वासेनार व्यवस्था हो, उससे संबंधित महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय जितने भी समझौते हैं उसके दौरान भारत का समर्थन किया है ग्रीस के द्वारा, ठीक है। इसी में आगे कहा जाता है पूर्वी भूमध्य सागर, ठीक है, पूर्वी भूमध्य सागर क्षेत्र में लगातार जो है वो ग्रीस के साथ संबंध बेहतर होने से भारत का भी वहां पे प्रभुत्व बढ़ेगा। जब कोई कश्मीर और इस्लामिक सहयोग संगठन में पाकिस्तान को तुर्की के समर्थन पर विचार करता है तो इस क्षेत्र में तनाव जो है वो भारत के लिए प्रासंगिक है, ठीक है। तो इसी तरह से जैसे अभी वर्तमान समय में रूस और यूक्रेन के बीच में युद्ध चल रहा है, उसके बाद चीन का प्रॉब्लम क्या है, चीन का भी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में जो है वो ग्रीस जो है पार्ट हो गया था, परंतु अभी वर्तमान समय में जो है वो आत्मनिर्भरता पर कार्य कर रहा है, खुद को आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास कर रहा है, ठीक है। तो और ऐसा भी देखा गया है चीन के द्वारा जो डिफेंस सिस्टम लिए जाते हैं वो कहीं ना कहीं जो है वो लॉन्ग लास्टिंग नहीं हो पाते हैं, उसकी क्वालिटी ज़्यादा बेहतर नहीं होती है, ठीक है। तो इसी में आया कहा जाता है कि अर्थव्यवस्था के संदर्भ में 2023 की दूसरी तिमाही में जो है वो ग्रीस ने यूरोपियन संघ में दूसरी सबसे तेजी से ग्रोथ करती हुई जीडीपी उनका ग्रोथ जो हुआ है वो सब दूसरी सबसे तेजी से ग्रोथ करती हुई वाली कंट्री बन गई और भारत के लिए एक आर्थिक अवसर प्रदान करता है, ठीक है। और रक्षा और सुरक्षा क्षेत्रों की अगर बात किया जाए तो भारत ग्रीस रक्षा संबंधों में सुधार हो रहा है। उन्नीस सौ अंठानवे में जहां रक्षा सहयोग पर पहला समझौता ज्ञापित हुआ था, ठीक है, जिसमें सेनाओं के साथ संयुक्त कार्यक्रम और युद्धपोतों की आवधिक यात्राओं को भी शामिल किया गया था। और अप्रैल में भारतीय वायुसेना ने पहली बार बहुराष्ट्रीय अभ्यास, ये नाम याद रखिएगा, ये सिंपली जो है वो एनुअली एक एक्सरसाइज किया जाता है जो कि हेलेनिक एयरफोर्स के द्वारा होता है, ठीक है। ये एनुअल है, वार्षिक स्तर पे जो मल्टीनेशनल एयर एक्सरसाइज है, ठीक है, और इसको होस्ट करता है हेलेनिक एयरफोर्स के द्वारा। तो यहाँ पे भी भाग लिया जाएगा भारत के द्वारा, जिसकी मेजबानी जो है वो हेलेनिक वायुसेना ने चार एस यू थ्री जीरो और दो सी सेवेंटीन विमानों के साथ यहाँ पे अभ्यास किया। 2023 की बात करें तो चार ग्रीक, यहाँ पे ग्रीक के पास जो है वो एफ सिक्सटीन मिसाइल भी है, जिसका प्रशिक्षण अगर भारतीय सैनिकों को मिलेगा तो ये भारत के लाभप्रद होगा, क्योंकि पाकिस्तान के बाद भी एफ सिक्सटीन है, ठीक है। तो एफ सिक्सटीन ने भारत के सबसे बड़े हवाई अभ्यास तरंग गति में भी अपनी भागीदारी बढ़ा दी है। तो तरंग गति याद रखेगा कि तरंग शक्ति में भी बहुत ज़्यादा बेहतर स्थिति बन गया है भारत के लिए। ये भी जो है वो एयरफोर्स के लिए जो है वो एक्सरसाइज है, ठीक है, और भी मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है तरंग शक्ति। तरंग शक्ति भी नाम याद रखेगा। और तरंग शक्ति में मुख्यतः जो है क्वाड के मेंबर्स शामिल होते हैं, जैसे यूएस हो गया, जापान हो गया, इंडिया हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ठीक है। अब, अब जो है आगे चलकर ग्रीस भी इसमें शामिल होगा, ठीक है। तो भारतीय और यूनानी पायलटों का जो संयुक्त प्रशिक्षण होगा, ठीक है, एक्सरसाइज होगा, इससे क्या होगा कि यूनानी एफ सिक्सटीन से परिचित हो जाएगा, भारतीय भी, भारतीय सैनिक से परिचित होंगे, जिससे कि पाकिस्तान से लड़ने में हमें आसानी होगी जब कभी अगर युद्ध हुआ तो, क्योंकि, क्योंकि पाकिस्तान के पास एफ सिक्सटीन है, ठीक है। तो संबंधित राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों के बीच एक संवाद तंत्र पर भी सहमति बनी है। तो भारत के लिए एक बहुत ही अच्छा अवसर है कि दोनों देश जो है वो संयुक्त रूप से विभिन्न प्रकार के रक्षा उपकरणों का भी उत्पादन कर सके, ठीक है। ये ध्यान रखेगा कि रक्षा उपकरणों का उत्पादन और निर्यात करने के लिए भी भारत के जीवंत रक्षा औद्योगिक परिस्थितिकी तंत्र का भी पता लगा सकते हैं। तो ये था, ठीक है। और इसमें निष्कर्ष देख लेते हैं। तो व्यापारिक जहाजों के सबसे बड़े बेड़े, ठीक है, में एक साथ आ रहे हैं इंडिया और ग्रीस, ठीक है। तो ग्रीस इंडो पैसिफिक में भारत की गतिविधियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है, चाहे वो इंडियन ओशन हो या फिर मेडिटेरियन सी, भूमध्य सागर, या फिर रेड सी, ठीक है, उसके बाद यूरोप, ठीक है, मिड ईस्ट, इन क्षेत्रों में भारत के संबंध बेहतर हो सकते हैं, भारत और ग्रीस के बीच में संबंध अगर बेहतर होते हैं तो। तो भारत ग्रीस संबंध जो है वो पारस्परिक रूप से लाभकारी है। भू आर्थिक और भू रणनीतिक धाराओं के साथ तालमेल बिठाने में भी हमें सफलता मिलेगी। उसी के साथ विशाल अज्ञात क्षमता के साथ सभ्यतागत संबंधों को भी, जो हमारे कल्चरल रिलेशंस हैं, प्राचीन रिलेशंस हैं, वो भी और बेहतर हो सकते हैं, ठीक है। तो ये था पूरा का पूरा आर्टिकल जिसमें हमने डिस्कस किया इंडिया और ग्रीस के बीच में जो संबंध बेहतर होंगे उससे क्या-क्या लाभ हो सकते हैं, क्योंकि अभी हाल ही में 21-22 फरवरी को ग्रीस के प्रधानमंत्री भारत की यात्रा कर रहे हैं, ठीक है। तो इससे उम्मीद की जा रही है कि कुछ नए अवसर खुल सकते हैं भारत के परिप्रेक्ष्य में। अब देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो इसमें कहा जाता है हाल ही में समाचारों में देखी गई सुबिका पेंटिंग, ये याद रखिएगा, सुबिका पेंटिंग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला जो है वो सुबिका चित्रकला शैली जो है वो कोया समुदाय के सांस्कृतिक इतिहास से जुड़ी है। दूसरा स्टेटमेंट है इसके चित्रों में रेखाएं, आकार, रूप, रंग और पैटर्न जैसे दृश्य तत्व शामिल होते हैं। तीसरा स्टेटमेंट है उपेक्षा के कारण सुबिका चित्रकला शैली लगभग विलुप्त हो गई है। तो क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ दो ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, एक स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। तो इसके बारे में कुछ चीज जान लेते हैं कि सुबिका पेंटिंग जो है वो अपनी छह जीवित पांडुलिपियों सुबिका, सुबिका अचौबा, सुबिका लाइशबा, सुबिका चौदित, सुबिका चेंदिल और थेंगरा खेल सुबिका के माध्यम से मैतई समुदाय के संबंधित है, ठीक है।
क्योंकि कोया समुदाय कहीं भी नहीं मिला था, इसलिए पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। तो ये जो है वो मैतई समुदाय के साथ संबंधित रखता है। तो इसका उपेक्षा के कारण जो है पेंटिंग पहले से मौजूद विशेषताओं और अन्य प्रभाव द्वारा निर्मित सांस्कृतिक रूपांकनों की एक संरचना है, ठीक है। हालांकि उपेक्षा के कारण जो है वो सुबिका चित्रकला शैली लगभग विलुप्त हो गई है, ठीक है। और इसके चित्रों में रेखाएं, आकार, रूप, रंग और पैटर्न होते हैं, ठीक है। तो ये देख सकते हैं, ये सुबिका का एग्जाम्पल है, इस तरह का पेंटिंग होता है। अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन, घर मतलब कि go home and reunite portal के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो पहला स्टेटमेंट है घर मतलब कि go home and reunite portal जो है वो राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा लॉन्च किया गया, सही है। उसका दूसरा स्टेटमेंट है पोर्टल जो है वो किशोर न्याय प्रणाली में उन बच्चों की उन बच्चों की डिजिटल ट्रैकिंग और निगरानी की सुविधा प्रदान करता है जिन्हें दूसरे देश, दूसरे राज्य या फिर दूसरे जिले में वापस भेजने की आवश्यकता है। तो दोनों स्टेटमेंट सही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है उपरोक्त में कौन सा कथन गलत है, इसलिए कोई भी गलत नहीं है, ठीक है, इसलिए डी सही हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है वन संरक्षण अधिनियम 1980 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो पहला स्टेटमेंट है यह कानून जो है वो केंद्र सरकार को उद्योगों के साथ साथ वन निवास समुदायों द्वारा वन संसाधनों के निष्कर्षण को विनियमित करने का भी अधिकार देता है। दूसरा स्टेटमेंट है अधिनियम ने शुरू में केंद्र या राज्य सरकार द्वारा औपचारिक रूप से वन के रूप में अधिसूचित नहीं किए गए क्षेत्रों को सुरक्षा प्रदान किया। और तीसरा स्टेटमेंट है यह एकमात्र अधिनियम है जो अपनी आजीविका के लिए जंगलों पर निर्भर आदिवासियों और वनवासियों के अधिकारों पर रक्षा करता है। क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? इसका सही उत्तर जो हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ एक ही कथन ऐसा है जो सही है, ठीक है, क्योंकि जो वन संरक्षण अधिनियम 1980 है इसमें कुछ मुख्य बातों को हम लोग जान लेते हैं। जैसे यह भारत के जंगलों की रक्षा के लिए बनाया गया कानून है। केंद्र सरकार को उद्योगों के साथ साथ वन निवास समुदाय द्वारा लकड़ी और बांस से लेकर कोयला और खनिजों तक वन संसाधनों के निष्कर्षण को भी विनियमित करने का अधिकार है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा केंद्र सरकार को, ठीक है। यहाँ पे पहला स्टेटमेंट सही हो गया। दूसरा जो स्टेटमेंट है एक अलग अधिनियम वन अधिनियम कानून जो है अपनी आजीविका के लिए जंगलों पर निर्भर आदिवासियों और वनवासियों के अधिकारों की रक्षा करता है, ठीक है। तो ये सिर्फ और सिर्फ एकमात्र ऐसा अधिनियम नहीं है, इसलिए तीसरा स्टेटमेंट गलत हो जाता है। और इसमें कहा जाता है ऐसी सुविधा केवल केंद्र या राज्य सरकार के रिकॉर्डों में पहले से ही वन के रूप में चिन्हित क्षेत्रों के लिए उपलब्ध है, ठीक है, यहाँ पे पहले से ही उपलब्ध है, ऐसा नहीं है कि इसमें चिन्हित किया गया है, तो इसलिए दूसरा स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगा। क्लियर हो गया। तो ये थे आज के The Hindu के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स और कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि करंट अफेयर से थे, जो यूपीएससी के 2024 के पीटी के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो कैसा लगा आज का डिस्कशन प्लीज मुझे कमेंट करके बताएं और मेरे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank.